गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बिटा पिछले लेक्चर में हमने पाट आठ का पाट सार पढ़ा था आज हम इसके कुश्चन अंसर करेंगे किस से कहावतों की दुनिया फर्स्ट है व्यतो टहरा साधारा अदमी सो लालच में आ गया रागीर कहां से गुजर रहा गुजरा रागीर राजमहल के पास से गुजरा वह लालच में क्यूं आ गया महल बहुत आलिशान था वहां कीमती सामान भरा पड़ा था या देखकर वह लालच में आ गया थर्ड कोश्चन है उसने लालच में आ कर क्या किया उसने लालच में आकर जटपट कुछ कीमति सामान अपने जोले में डाल लिया कुछ ऐकदम से उसने जो बहमुल्य चीज़ें थी वा अपने बैद में डाल ली सेकेंड है बुना चोर को तो चस्का लग गया चोर को ़िया करने का चस्का लग गया था चोर को चोरी करने का चसका लग गया था उसको चोरी करने की आदत पढ़ गई थी चोर कैसे पकड़ा गया? इतनी चोरियां होते देखकर महल में चौकसी बढ़ा दी गई पहरेदारी बढ़ा दी गई जिस कारण चोर पकड़ा गया थर्ड है अंत में चोर ने पकड़े जाने पर क्या कहा अंत में चोर के पकड़े जाने पर उसने उल्टा कोतवाल को ही डांटा और कहा कैसे कोतवाल हो तुम यही रक्षा करते हो महल की सारे पहरेदार सोते रहते हैं फिर चोरी नहीं होगी तो क्या होगा कहीं ऐसा ना हो की सारा खजाना लूट जाए मैंने तो यह सब बताने के लिए चोरी का नाटक किया बेटा इसको आप अपनी कौपी पे उतार लेंगे अपनी कौपी पे कर लेंगे और थ्री कुशनिस के याद भी कर लेंगे धन्यवाद